मौसम के बदलते मिजाज के कारण लोग लापरवाही बरत रहे हैं। मौसम के अनुसार कपड़े न पहनने की वजह नज़ला, सर दर्द, बुखार, गले में खराश आदि की शिकायतों से लोगों को जूझना पड़ रहा है। अस्पतालों में भी मरीज की संख्या में इजाफा हुआ है। सुबह और शाम के समय ठंड तो दोपहर में धूप निकलने से मौसम में उतार चढ़ाव आ रहा है, जिसकी वजह से लोग कपड़े पहनने से परहेज करते हैं और यही कारण है कि उन्हें बीमारियाँ अपने शिकंजे में कस रही हैं। हापुड़ सीएचसी में तैनात डॉक्टर असरफ अली ने बताया कि यदि किसी को पिछले तीन हफ्तों से खांसी की शिकायत है या रात के समय खांसी बढ़ जाती है तो यह टीबी के लक्षण भी हो सकते हैं। ऐसे में सभी टीबी की जांच जरूर कराएं।
डॉक्टर असरफ अली, मैं सीएचसी हापुड़ पे पोस्टेड हूँ और हमारे यहाँ पर मरीज़ तो सभी तरह के आते हैं, मगर इस टाइम में जैसे मौसम बदला है तो खांसी के और बुखार के गले ख़राब के ज़्यादा मरीज़ आ रहे हैं। एक और बहुत अच्छा मैसेज जो होना चाहिए, हमारे इंडिया में टीबी के मरीज़ काफ़ी हैं। हालांकि टीबी पे कंट्रोल बहुत अच्छा होता जा रहा है, मरीज़ कम होते जा रहे हैं, फिर भी अगर किसी मरीज़ को तीन हफ्ते से ज़्यादा रात में बुखार है, रात में खांसी बढ़ जाना, वज़न का कम हो जाना, इस तरह के लक्षण किसी को मिलते हैं तो आकर सरकारी अस्पताल में अपना चेकअप कराना चाहिए। और अगर इस कंडीशन में किसी चीज़ की टीबी साबित होती है, फॉर एग्जांपल फेफड़े की टीबी, आंतों की टीबी, रीढ़ की हड्डी की टीबी, दिमाग की टीबी, टीबी किसी भी चीज़ की हो सकती है। अगर टीबी साबित होती है तो उसकी दवाइयाँ फ्री मिलती हैं, उल्टे तीन हज़ार रुपये खाने के लिए गवर्नमेंट देती है। तो इस तरह के लक्षण जो टीबी के मिलते हैं उसमें देर ना करें, सरकारी अस्पताल में आकर अपनी जांच जरूर कराएं। Thank you.
हापुड़ सीएचसी के अधीक्षक डॉक्टर दिनेश खत्री ने बताया कि मौसम के अनुसार कपड़े जरूर पहनें और जरा भी लापरवाही न करें। लापरवाही करने पर बुखार, गले में खराश, खांसी आदि की शिकायत हो सकती है।
थोड़ा सा मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी आई है कि बदलते मौसम के साथ नज़ले की शिकायत, गले में खराश की शिकायत और सर दर्द की शिकायत बढ़ जाती है, क्योंकि हम लोग मौसम के अनुसार कपड़े नहीं पहनते। ठंड की वजह से शरीर में बदलाव तो आता ही है और इस समय दोपहर को गर्मी हो जाती है, शाम को ठंड, दिन में ठंड, तो वो शरीर को नुकसान पहुंचा रहा है।
सुबह और दोपहर के समय तापमान में काफ़ी ज़्यादा अंतर है। ऐसे में लोग स्वेटर उतार देते हैं, लेकिन ऐसा करना लापरवाही है।